हेलो एवरीवन, तो हम eduteria bihar current affairs के मैगजीन से current affairs bihar current affairs के प्रैक्टिस सेट को कर रहे थे। अब तक हमने प्रैक्टिस सेट नंबर एक से आठ तक ख़त्म कर लिया है और इस वीडियो में हम लास्ट के जो दो प्रैक्टिस सेट हैं, सेट नंबर नाइन और टेन, उनको करेंगे। तो सेट नंबर नाइन का क्वेश्चन नंबर वन है कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने बिहार के किस जिले के कुर्था पुलिस स्टेशन को वर्ष 2020 के लिए बिहार का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन घोषित किया है। तो ये कुर्था पुलिस स्टेशन कहाँ है? तो ये अरवल जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार के किसान आंदोलन के नेता स्वामी सहजानंद सरस्वती की आत्मकथा मेरा जीवन संघर्ष किस देश के वेस्लियन विश्वविद्यालय में पढ़ाई जाएगी? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती की आत्मकथा है मेरा जीवन संघर्ष और ये किस देश के वेस्लियन विश्वविद्यालय में पढ़ाई जाएगी? तो अमेरिका के वेस्लियन विश्वविद्यालय में। नेक्स्ट है कि राज्य में चौंसठ दिनों में पाँच करोड़ पौधे लगाने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मिशन फाइव पॉइंट ओ की शुरुआत की गई है? तो ये बिहार सरकार के द्वारा की गई है। हृदय में जन्मजात छेद वाले बच्चों के मुफ्त इलाज के लिए बिहार सरकार द्वारा किसी योजना की शुरुआत की गई। तो हृदय में जिन बच्चों का जन्मजात छेद है उनके लिए मुफ्त इलाज की सुविधा की गई है और यह जो योजना है तो इस कौन सी योजना है? तो यह है मुख्यमंत्री बाल हृदय योजना। नेक्स्ट है कि फसाई द्वारा बिहार के किस मंदिर के प्रसाद नैवेद्यम को blissful hygiene offering to God का प्रमाण पत्र दिया गया है? तो ये पटना के महावीर मंदिर के प्रसाद को दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि हाल ही में प्रकाशित पुस्तक एलिवेशन ऑफ लाइफ को एशिया बुक रिकॉर्ड में शामिल किया गया है। तो एलिवेशन ऑफ लाइफ को एशिया बुक में जो शामिल किया गया है इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं अनुराग आनंद। अप्रैल 2021 में मेवालाल चौधरी जी का निधन हो गया, उनके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो मेवालाल चौधरी जी के संबंध में कुछ कथन दिए गए हैं, तो इनमें सभी कथन उपयुक्त सभी कथन सही हैं। वे पूर्व शिक्षा मंत्री थे। उन्होंने बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में तारापुर सीट से चुनाव जीता था। वह तारापुर से दो बार विधायक बने। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट है कि हाल ही में कबाड़ से गौरैया की कलाकृति बिहार के किस जिले में बनाई गई? तो कबाड़ से गौरैया की जो कलाकृति बनाई गई थी ये पटना में बनाई गई थी। भारत में जल निकायों को गजेटियर के रूप में प्रकाशित करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य है? तो ये कौन सा राज्य बन गया है बिहार? तो पहला राज्य बन गया है। नेक्स्ट है कि भारत सरकार द्वारा फिट इंडिया मूवमेंट के कार्यक्रम में बिहार के जिलों में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा? तो फिट इंडिया मूवमेंट कार्यक्रम में बिहार का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? तो नवादा जिला रहा। बिहार का पहला जैव विविधता पार्क किस जिले में खोला जाएगा? तो बिहार का पहला जैव विविधता पार्क अररिया जिले में खोला जाएगा। उत्तर भारत का पहला सिटीजन बायोडीजल पंप किस जिले में खोला गया है? तो ये समस्तीपुर में खोला गया है। बिहार का में पहला इंटरनेशनल सुपर पावर ग्रिड किस जिले में बनाया जाएगा? तो बिहार का पहला इंटरनेशनल सुपर पावर ग्रिड जो बनाया जाएगा ये कटिहार जिले में बनाया जाएगा।
कटिहार में बनाए जा रहे सुपर ग्रिड के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सही है? तो इनमें से कौन सा कथन कटिहार में जो सुपर ग्रिड बनाया जा रहा है उसके बारे में सही दिया गया है? तो ये सभी कथन सही दिए गए हैं। गया और रोहतास के बाद बिहार का यह तीसरा सुपर ग्रिड होगा। इसकी क्षमता सात सौ पैंसठ किलोवाट और तीन देशों जो कि है नेपाल, भूटान और बांग्लादेश से बिजली लाइन से जोड़ने वाला बिहार जो है वो पहला राज्य बन गया है। वन टाइम इम्प्रूवमेंट स्कीम के तहत पहली बार बिहार की एक सड़क के लिए सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने एक हज़ार तैंतालीस पॉइंट छः नौ करोड़ रुपए की स्वीकृति दी है। इसके तहत मुंगेर से मिर्जापुर चौकी के बीच किस राष्ट्रीय राजमार्ग को विकसित किया जाएगा? तो ये राष्ट्रीय राजमार्ग अस्सी को विकसित किया जाएगा। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी पे। सिक्सटीन है कि गांधीवादी और समाज सेवी द्वारिको सुंदरानी जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनका संबंध किस आश्रय से था? तो द्वारिको सुंदरानी जी का संबंध किस आश्रय से है? तो इनका संबंध है समन्वय आश्रम से। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि बिहार में पहली बार किस दलहन के सरकारी खरीद की प्रक्रिया पंद्रह अप्रैल 2021 से शुरू की गई है? तो किस दलहन की सरकारी खरीद की प्रक्रिया पहली बार पंद्रह अप्रैल 2021 से शुरू की गई है? तो चना और मसूर की। दिल्ली हाट के तर्ज पर बिहार के विभिन्न शहरों में हाट बनाए जाएंगे। इसकी शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ से किया जाएगा? तो सर्वप्रथम इसकी जो शुरुआत की जाएगी ये दरभंगा जिले से की जाएगी। नेक्स्ट है कि बिहार सरकार द्वारा किन कॉलेजों में लड़कियों के लिए न्यूनतम एक तिहाई सीटें आरक्षित करने की घोषणा की गई है, जो कि एक तिहाई यानी कि तैंतीस प्रतिशत। तो यह है इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि मई दो हज़ार इक्कीस में बिहार के किस जिले में प्राचीन नगर सभ्यता के अवशेष मिले हैं? तो प्राचीन नगर सभ्यता के जो अवशेष मिले हैं ये मधुबनी जिले से मिले हैं। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग द्वारा 121 वैक्सीनेशन वैन को टीकाकरण के लिए रवाना किया गया, जिसे नाम दिया गया है। तो उसे क्या नाम दिया गया? इसे टीका एक्सप्रेस नाम दिया गया था। बिहार के किस जिले में देश का पहला ज्योतिष चिकित्सा ओपीडी शुभारंभ किया गया है? तो ज्योतिष चिकित्सा ओपीडी का शुभारंभ बिहार के बेगूसराय जिले से किया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि मई 2021 में देश का पहला एग्री हैकाथॉन का आयोजन कहाँ किया गया? तो एग्री हैकाथॉन का जो आयोजन किया गया ये कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर में किया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि उचित मूल्य पर सब्जी उपलब्ध कराने के लिए ई रिक्शा के माध्यम से सब्जियों का विपणन कराने की सेवा तरकारी एक्सप्रेस का शुभारंभ बिहार के किस शहर में किया गया है? तो ये बिहार के पटना शहर में किया गया है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि बिहार सरकार द्वारा ताज़ी सब्जियों की आपूर्ति के लिए कौन सा वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो ताज़ी सब्जियों की आपूर्ति के लिए कौन सा वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो ये तरकारी मार्ट नामक वेब पोर्टल को लॉन्च किया गया। लोगों को गैर मोटर चलित वाहन परिवहन का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए राजधानी पटना में किस नाम से एक स्ट्रीट का निर्माण कराया जाएगा?
तो यह है हैप्पी स्ट्रीट के नाम से कराया जाएगा। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत जो है वो वन आवरण है? तो कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत वन आवरण है? तो 7.84% है। नेक्स्ट है 28 की केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा बिहार के छह जिले को नक्सल मुक्त घोषित किए जाने के बाद बिहार में वर्तमान में नक्सल प्रभावित जिलों की संख्या कितनी रह गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी कि 10 जिलों की अब संख्या बच गई है। बिहार के शहरों के बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए बिहार सरकार द्वारा किस नई पहल की शुरुआत की गई है? तो ग्रीनफील्ड टाउनशिप नामक पहल की शुरुआत की गई है। निम्नलिखित में से किसके जन्म दिवस को हाल ही में विकास दिवस के रूप में मनाया गया? तो किसके जन्म दिवस को विकास दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो नीतीश कुमार, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जन्म दिवस को। लगभग चौदह वर्षों से लंबित बिहार की सबसे बड़ी क्षमता वाली सोलर परियोजना कजरा और पीरपैंती परियोजना कहाँ स्थित है? तो ये लखीसराय भागलपुर में स्थित है। वर्तमान में बिहार में लागू कृषि रोड मैप थ्री की अवधि कितने वर्ष के लिए बढ़ा दी गई है? तो एक वर्ष के लिए बढ़ा दी गई है। बिहार राज्य कैबिनेट की बैठक के अनुसार चिकित्सा अभियंत्रण और खेल विश्वविद्यालय के कुलाधिपति कौन होंगे? तो ये मुख्यमंत्री होंगे जो खेल विश्वविद्यालय और चिकित्सा अनुसंधान अभियंत्रण होगा। अब तक इन सभी के जो कुलाधिपति होते थे वो गवर्नर होते थे, लेकिन अब ये मुख्यमंत्री इसके कुलाधिपति बनेंगे। नेक्स्ट है थर्टी फोर की किस टेलीकॉम कंपनी ने पीएम वाणी योजना के तहत बिहार में डिजिटल क्रांति को बढ़ावा देने के लिए गांव-गांव में वाईफाई स्पॉट लगाने की घोषणा की है? तो गांव-गांव में वाईफाई स्पॉट लगाने की घोषणा की गई है बीएसएनएल के द्वारा। हाल ही में बिहार सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी योजना की को पुनः जीवित किया जा रहा है? तो सतघरवा जलाशय योजना को फिर से पुनर्जीवित किया जा रहा है। केंद्र सरकार के स्वदेश दर्शन योजना के तहत बिहार के किन शहरों को जोड़ा गया है? तो बिहार के किन किन शहरों को जोड़ा गया है? तो उपयुक्त सभी शहरों को जोड़ा गया है, सीतामढ़ी, बक्सर और दरभंगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में मिथिला रत्न पुरस्कार से किससे सम्मानित किया गया? तो मिथिला रत्न पुरस्कार से कृष्णा कुमार ठाकुर को सम्मानित किया गया है। बिहार का कौन सा शहर देश का पहला आयुध निर्माण शहर बन गया है? तो आयुध निर्माण शहर कौन सा बन गया है? ये राजगीर बन गया है। 6.2 करोड़ की लागत से तैयार होने वाला देश का पहला शिल्प कला म्यूजियम बिहार के किस जिले में बनेगा? तो ये बिहार के पटना जिले में बनेगा। साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार 2020 में मैथिली भाषा के लिए किसको दिया गया है? तो ये स्वर्गीय जितेंद्र नारायण झा को दिया गया है। एक अक्टूबर 2021 को हुई कैबिनेट की बैठक के अनुसार राज्य के कितने जिलों में बालू खनन को मंजूरी दी गई है? तो राज्य के आठ जिलों में बालू खनन को मंजूरी दी गई है। नेक्स्ट है कि जून 2021 में पटना एम्स में दो से 18 साल तक के बच्चों पर किस कोरोना वैक्सीन का ट्रायल शुरू किया गया?
तो कोवैक्सीन जो कोरोना वैक्सीन है इसका ट्रायल शुरू किया गया है पटना एम्स में दो सौ दो से अठारह साल के बच्चों पर। बिहार में ई निश्चय पोर्टल किस विभाग द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ई निश्चय पोर्टल जो लॉन्च किया गया है ये पंचायती राज विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर पे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना के गांधी मैदान में कितनी बार झंडा फहराकर बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह द्वारा बनाए गए रिकॉर्ड को तोड़ दिया है? तो पंद्रह बार इन्होंने झंडा फहराया है। बिहार सरकार द्वारा जारी घोषणा के अनुसार गंगा नदी के किनारे कितने जिलों में जैविक कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा? तो जैविक कॉरिडोर का निर्माण गंगा नदी के किनारे तेरह जिलों में किया जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में कौन पुलिस उपाधीक्षक के रूप में चयनित होने वाली बिहार की पहली मुस्लिम लड़की बनी है? तो ये रजिया सुल्तान नामक जो है ये पहली पुलिस उपाधीक्षक के रूप में चयनित हुई हैं और यह बिहार की पहली मुस्लिम लड़की है। जुलाई 2021 में जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो लल्लन सिंह को चुना गया है। नेक्स्ट है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2016-17 से 2020-21 तक की अवधि में प्राथमिक क्षेत्र की वृद्धि दर रही है तो 2.3 परसेंट रही है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2020-21 में राज्य में बिजली की प्रति व्यक्ति खपत कितनी रही है? तो 350 किलोवाट पर आवर रही है। नेक्स्ट है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2020-21 में राज्य में बिजली की उपलब्ध क्षमता कितनी है? तो छः हज़ार तिहत्तर मेगावाट है। अब आते हैं सेट नंबर फोर के क्वेश्चन, सेट नंबर टेन के क्वेश्चन नंबर वन पे। तो ये लास्ट सेट है बिहार स्पेशल जो सेट दिया गया है एडुटेरिया के बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स के मैगजीन में, तो ये लास्ट सेट है टेन नंबर सेट। तो टेन नंबर सेट का पहला क्वेश्चन है कि बिहार का दूसरा खादी मॉल बिहार के किस जिले में खोला जाएगा? तो दरभंगा जिले में बिहार का दूसरा खादी मॉल खोला जाएगा। नेक्स्ट है कि हिंदी कविता संग्रह टोकरी में दिगंत थेरी गाथा के लिए बिहार के किस साहित्यकार को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो टोकरी में दिगंत थेरी गाथा ये किनकी साहित्य है? तो ये अनामिका की कविता संग्रह है और इन इन्हें इसके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है कि ग्राम उजाला योजना के पहले चरण की शुरुआत बिहार के किस जिले से की गई है? तो ये बिहार के भोजपुर जिले से की गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा मार्च 2021 में देश के दूसरे एवं बिहार के पहले ग्लास ब्रिज ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो पहले और देश के दूसरे ग्लास ब्रिज का उद्घाटन राजगीर में किया गया है। देश के पहले म्यूजियम बिनाले का आयोजन कहाँ किया गया? तो पटना में देश के पहले म्यूजियम बिनाले का आयोजन किया गया था। बिहार का बिहार देश का कौन सा राज्य है जिसने इथेनॉल नीति को मंजूरी दी है? तो इथेनॉल नीति को मंजूरी देने वाला बिहार जो है वो पहला राज्य है देश का। बिहार दिवस 2021 एवं 2022 की का थीम क्या रखा गया है?
तो जल जीवन हरियाली जो बिहार दिवस 2021 और 22 हुआ, तो इन दोनों का थीम है जल जीवन हरियाली। परिनिर्वाण मुद्रा में की मुद्रा में विश्व की सबसे लंबी भगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमा बिहार में कहाँ बनाई जा रही है? तो ये बोध गया में बनाई जा रही है। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में 10 लाख से अधिक की आबादी वाले शहरों में राजधानी पटना को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें राजधानी पटना को तैंतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। क्वेश्चन नंबर टेन है कि जल शक्ति मंत्रालय द्वारा बिहार की किन दो नदियों को जोड़ने की योजना को मंजूरी दी गई है? तो कोसी और मेची नदी को। दो हरित ऊर्जा शहर बनाने वाला बिहार देश का पहला राज्य बन गया, यह शहर क्रमशः है। तो दो हरित ऊर्जा शहर कौन कौन से हैं बिहार के? तो ये हैं राजगीर और बोधगया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि बिहार के किस फिल्म अभिनेता को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है? तो ये मनोज बाजपेयी को दिया गया है। नेक्स्ट है कि बिहार के किस जिले के बीरपुर में देश के दूसरे बड़े फिजिकल मॉडलिंग सेंटर का निर्माण किया जा रहा है? तो ये सुपौल जिले में किया जा रहा है। इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बन गया है? तो यह बिहार का ऐसा करने वाला तीसरा राज्य बन गया है। बिहार के किस जिले में के सिमरिया घाट को हरिद्वार एवं प्रयागराज के संगम तट की भांति विकसित किया जाएगा? तो ये बेगूसराय जिले का है सिमरिया घाट, जिसे कि हरिद्वार और प्रयागराज के संगम तट के भांति इसका भी विकास किया जाएगा। बिहार के पहले पोर्टेबल आंगनवाड़ी केंद्र का उद्घाटन किस जिले में किया गया है? तो ये मुजफ्फरपुर जिले में किया गया है। नेक्स्ट है कि उद्योग स्थापित करने पर 10 लाख रुपए की प्रोत्साहन राशि प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति उद्यमी योजना की शुरुआत की गई है? तो ये बिहार राज्य के द्वारा की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18 की मार्च 2021 में बिहार के किस निर्माण कार्य को देश का सर्वश्रेष्ठ निर्माण कार्य माना गया और उसे विश्वकर्मा पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो यह है महात्मा गांधी सेतु का जीर्णोद्धार। नेक्स्ट है कि सुखोई युद्धक विमान उड़ाने वाली देश की पहली महिला फाइटर पायलट कौन बन गई है? तो सुखोई युद्धक विमान जो उड़ाने वाली देश की पहली महिला फाइटर पायलट बनी है, ये बनी है अंजलि। किस परियोजना के तहत मुंडमाल गंगा परिक्रमा अभियान की शुरुआत की गई, जिसके तहत 2500 किलोमीटर की यात्रा पूरी कर टीम पटना पहुंची है? तो किस परियोजना के तहत ये किया गया है? तो अतुल्य गंगा परियोजना के तहत। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? कौन सुमेलित है यहाँ पे ये बताना है, तो उपर्युक्त सभी जो है वो सुमेलित दिए गए हैं। वर्तमान में बिहार विधानसभा का अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा है। वर्तमान में बिहार बिहार विधानसभा का उपाध्यक्ष महेश्वरी हजारी है और वर्तमान में बिहार परिषद विधान परिषद के सभापति हैं अवधेश नारायण सिंह। आईपीएल की तर्ज पर बिहार क्रिकेट लीग का आयोजन पटना में किया गया, इसका खिताब किस टीम ने जीता है?
तो बिहार क्रिकेट लीग का खिताब किसने जीता है? तो दरभंगा डायमंड्स ने जीता है। सात फरवरी 2021 को बिहार विधानसभा के कितने वर्ष पूरे हुए हैं? तो 100 वर्ष पूरे हो गए हैं सात फरवरी 2021 को बिहार विधानसभा के। ई भंडारण प्रणाली को लागू करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बन गया है? तो ई विधान प्रणाली को लागू करने वाला बिहार देश का पहला राज्य बन गया है। नेक्स्ट है कि फरवरी 2021 में जलवायु परिवर्तन एवं कार्बन उत्सर्जन को कम कर रहे हैं तो बिहार ने किस संस्था के साथ समझौता किया है? तो ये हो जाएगा यूएनईपी के साथ। बिहार में स्थित किस झील को बिहार का पहला सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया है? तो पहला सामुदायिक रिजर्व गोगाबिल झील जो कि कटिहार जिले का है, तो यह बिहार का पहला सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, बिहार के उद्यान या अभ्यारण्य में देश का प्रथम गैंडा प्रजनन और संरक्षण केंद्र बनकर तैयार हो गया है। तो ये हो गया है संजय गांधी जैविक उद्यान पटना। बिहार के पटना में जलवायु परिवर्तन पर विश्व का पहला भोजपुरी पॉडकास्ट लॉन्च किया गया है, जिसे नाम दिया गया है। तो इसे क्या नाम दिया गया? इसे धरती मैया का नाम दिया गया है। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा वंडर ऐप और अश्विन पोर्टल लॉन्च किया गया? तो वंडर ऐप और अश्विन पोर्टल बिहार राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। बिहार का पहला और देश का चौथा बोर्ड रनिंग सेंटर बिहार के किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो ये भागलपुर जिले में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार सरकार द्वारा किस वर्ष तक 100 परसेंट साक्षरता का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो 100 प्रतिशत साक्षरता का लक्ष्य बिहार सरकार द्वारा 2030 तक जो है निर्धारित किया गया है। फरवरी 2021 में बिहार कृषि विभाग द्वारा उद्यान महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो उद्यान महोत्सव का आयोजन पटना में किया गया था। नेक्स्ट है कि पटना के बाद बिहार का दूसरा चिड़ियाघर किस जिले में बनाया जाएगा? तो बिहार का जो दूसरा चिड़ियाघर है वो कहाँ बनाया जाएगा? तो ये अररिया जिले में बनाया जाएगा। जस्टिस रिपोर्ट 2020 में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो बिहार को इसमें तेरहवां स्थान प्राप्त हुआ है। निम्नलिखित में से किस पार्टी को हाल ही में बिहार में राज्य पार्टी का दर्जा दिया गया है? तो ये भाकपा माले पार्टी को हाल ही में बिहार में राज्य पार्टी का दर्जा मिला है। नेक्स्ट है कि मार्च 2021 में केंद्र सरकार द्वारा बिहार के किस जिले के मोतीपुर ब्लॉक में मेगा फूड पार्क बनाने की मंजूरी प्रदान की गई है? तो ये कहाँ है? Motipur mega mega food park कहाँ बनेगी? तो ये मुजफ्फरपुर जिले का है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि वर्ष 2020-21 में बिहार में मछली का उत्पादन कितना रहा? तो बिहार में मछली का उत्पादन कितना रहा है? Six point eight three lakh ton. चार मार्च 2021 को मैला आंचल एवं मारे गए गुलफाम जैसी पुस्तकों के लेखक की सौवीं जयंती मनाई गई। तो ये कौन इसके लेखक हैं? ये हैं फणीश्वर नाथ रेणु।
नेक्स्ट है कि मार्च 2021 में National Council of Applied Economic Research द्वारा वर्ष 2020-21 के लिए वार्षिक भूमि रिकॉर्ड और सेवा सूचकांक जारी किया गया, जिसमें बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें बिहार को जो है वो आठवां स्थान प्राप्त हुआ है। 27 फरवरी 2021 को पटना हाई कोर्ट के शताब्दी भवन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो किसके द्वारा किया गया है ये? शरद अरविंद बोबड़े के द्वारा किया गया। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है ये बताना है। तो पहला दिया गया है कि गांसी रूसल अच्छी के लिए कमलाकांत झा कमलकांत झा को मैथिली साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया, तो ये सही दिया गया है। हुसैन उल हक को उर्दू साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया, यह भी सही है। और मैथिली में सियाराम झा को सरस के लिए बाल साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 दिया गया, तो ये भी सही दिया गया है। यानी कि यहाँ पे सभी कथन जो हैं वो सही दिए गए हैं। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 45 पे कि बिहार में किस कार्यक्रम के तहत डीडी बिहार पर नौवीं से बारहवीं के छात्रों के लिए कक्षाएं किस नाम से ऑनलाइन शुरू की गई है? तो ये मेरा दूरदर्शन मेरा विद्यालय के नाम से। नेक्स्ट है कि बिहार के किस जिले में पोस्टल कोविड नाइन्टीन सेंटर का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने किया? तो पोस्टल कोविड नाइन्टीन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये जो है वो पटना में किया गया। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वनावरण का क्षेत्र है, तो बिहार में वनावरण का क्षेत्र कितना है? सात हज़ार तीन सौ अस्सी दशमलव सात नौ वर्ग किलोमीटर। वर्ष 2020-21 में बिहार के निम्न में से किस जिले में ऋण जमा अनुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक रहा? तो ये कौन सा जिला है? ये है पूर्णिया जिला में। नेक्स्ट है कि वर्ष 2019 की प्रतिदर्श निबंधन प्रणाली के अनुसार बिहार में शिशु मृत्यु दर कितना है? तो बिहार में शिशु मृत्यु दर है उनतीस मृत्यु प्रति एक हजार जीवित प्रसव पर। लास्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2021-22 में बिहार का सकल राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत था? तो ये तीन प्रतिशत था। तो इस सेट में हमने एडुटेरिया के आ, सेट नंबर नाइन और टेन को किया और इसके साथ ही जो भी प्रैक्टिस सेट दिए गए थे दस, उनको हमने ख़त्म कर लिया है। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।